मित्रों,
मित्रों,
जैसा पिछले दो दिन से
जैसा पिछले दो दिन से
आपके माध्यम से हरियाणा की जनता के साथ जो मेरी बातचीत हो रही है, उसी क्रम में आज आपसे मैं बातचीत कर रहा हूँ।
आपके माध्यम से।
अपने को मालूम है कि विश्वव्यापी ये जो इतना बड़ा कोरोना का संकट ये आया हुआ है, इसको हम सब लोग मिलकर मुकाबला कर रहे हैं और उसके लिए समय समय पर सरकार की ओर से निर्देश दिए जाते रहे हैं, चाहे केंद्र सरकार की ओर से और चाहे प्रदेश सरकार की ओर से। और मुझे इस बात से संतोष है कि उन सब बातों का पालन ठीक से नीचे हो रहा है। और कल जैसा जनता कर्फ्यू का हमने दृश्य देखा, बहुत ही एक प्रकार से संतोष देने वाली बात है कि बड़ा अनुशासन दिखाते हुए और लोगों ने अपने आप को अपने घरों तक सीमित रखा। और ठीक शाम को पाँच बजे जैसा ये कहा था कि जो राष्ट्र रक्षक हैं उनकी सेवा के प्रति हमने अपनी कृतज्ञता ये व्यक्त करनी है। और उसके नाते भी सब लोगों ने, चाहे अपने घरों के अंदर से, चाहे छत पर खड़े होकर, बालकनी में खड़े होकर, सड़क पर आकर और थाली ताली घंटी सब बजा करके और एक ध्वनि की गूंज की थी। और मैं समझता हूँ कि एक अच्छा दृश्य ये सब बना था और एक विश्वास ऐसा प्रकट हुआ कि हम इस बीमारी का मुकाबला बड़ी दृढ़ता से कर सकते हैं। हमने जो भी सरकारी इस प्रकार के इंतजाम किए हैं, उसमें कुछ स्थानों पर कल ही हमने लॉकडाउन किया था, सात जिलों का लॉकडाउन हुआ था। उन स्थानों का, उन जिलों का खास करके जहां पॉजिटिव टेस्ट ये पाए गए थे और कोरोना के मरीज़ जो होते हैं पॉजिटिव टेस्ट वाले, वहाँ सावधानी बरतनी थोड़ी ज़्यादा होती है। देश भर के अन्य प्रांतों ने भी लॉकडाउन के अपने अपने यहाँ ये जो व्यवस्था की, उसके कारण से एक विषय सब जनता के सामने गया है। उसी कड़ी में आज जो हमने निर्णय लिया है कि हरियाणा के बाकी सब पंद्रह ज़िले भी, जो पहले सात ज़िले किए थे, उनके उनके अतिरिक्त पंद्रह ज़िले और जो बचे हैं, उन सब में भी कल सुबह से और एक प्रकार से लॉकडाउन को घोषित किया जाता है। और अब इस लॉकडाउन के कारण से जो जो काम हम लोगों को करने हैं, जो नहीं करने हैं, उसके बारे में कुछ जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें पहला, कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस, चाहे वो टैक्सीज हैं, ऑटो रिक्शाज हैं, वो अब नहीं चलेंगी। और इसमें जो आवश्यक सेवाएं हैं उनकी लिए जितनी आवश्यक ट्रांसपोर्ट व्यवस्था है उसको ज़रूर चलाया जाएगा। जैसे हॉस्पिटल्स के लिए, एयरपोर्ट्स के लिए, रेलवे स्टेशन के लिए, बस टर्मिनल के लिए, ये जो एसेंशियल सर्विसेज हैं इनको उसमें एक्सक्लूड किया गया है। इसी प्रकार सभी दुकानें, कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट्स, जितनी फैक्ट्रीज़ हैं, जितने प्राइवेट ऑफिस हैं, वर्कशॉप्स हैं, गोडाउन्स हैं, ये सब भी बंद रहेंगे। केवल जो आवश्यक सेवाएं हैं, एसेंशियल सर्विसेज हैं, उनके ऑफिस को छोड़ करके। और तीसरे पॉइंट पर <clears throat> सभी जितने भी विदेश से आने वाले लोग हैं, उन सबको भी निर्देश दिए गए हैं कि वो लोग अपने अपने घर में होम क्वारंटाइन ये कम से कम चौदह दिन के लिए वो अवश्य रहेंगे। ये चौदह दिन की अवधि हेल्थ सर्विसेज डिपार्टमेंट की ओर से बढ़ाई भी जा सकती है। इसी प्रकार घरों पर जब रहेंगे तो उनको केवल सब लोग घरों पर रहें और केवल उसी समय जब कोई आवश्यक सेवा के लिए, बेसिक जो उनकी आवश्यकताएँ हैं उसके लिए उनको घर से बाहर आना यही अलाउड होगा। वरना सोशल डिस्टेंसिंग, आपस में लोग अपनी अपनी दूरी ये बना करके रखें, ऐसा एक निर्देश सबको दिए गए हैं। जो आवश्यक सेवाएँ हैं उनमें जो चालू रहेंगी, खुली रहेंगी, जैसे रेल की सेवा है, रेल की सेवा यद्यपि इकतीस मार्च तक बंद कर दी गई है, उसके बाद जब खुलेगी तो रेल की सेवा भी आवश्यक सेवाओं में गिनी जाएगी। अभी एयर की सेवा भी आज रात्रि आज रात्रि से वो बंद कर दी गई है, इसलिए जब खुल जाएगी तो उसको चालू किया जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी की सेवा है, पानी, सीवरेज, म्यूनसिपल सर्विसेज, ये सब खुली रहेंगी। बैंक और एटीएम्स ये भी सब खुले रहेंगे। Print media, electronic media, social media, इसके ऊपर भी कोई प्रतिबंध अभी नहीं रहेगा। टेलीकॉम और इंटरनेट सर्विसेज, खास करके बीपीओस, जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कुछ सेवाओं को चालू रखने के लिए बहुत आवश्यक होता है, क्योंकि यदि बीपीओस की में कोई खंड पड़ता है तो अगर वो व्यवधान आता है तो बहुत सी सेवाएं, आवश्यक सेवाएं चूँकि इस इंटरनेट सर्विस के ऊपर हमारी जुड़ी रहती है, इसलिए यह भी आवश्यक रूप से खुला रहेगा। डाक सेवाएं खुली रहेंगी और जो भी सप्लाई चेन है, आवश्यक वस्तुओं की सप्लाई, इसके लिए जो आवश्यक ट्रांसपोर्टेशन है वो भी चालू रहेगी। इसी प्रकार खेती से जुड़े हुए जितने भी काम हैं, जो आवश्यक जितनी एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं और उसमें एग्रीकल्चर के सामान को लाना ले जाना, फूड आइटम्स को लाना ले जाना, उसके संबंध में होलसेलर और रिटेलर्स जो इसका काम करेंगे उनको भी कोई प्रतिबंध नहीं रहेगा, बल्कि वो एक आवश्यक रूप से इस काम को पूरा करेंगे। <clears throat> भोजन, दूध, ब्रेड, फल, सब्जी, आटा, मीट और उनकी ट्रांसपोर्टेशन, ये सब गतिविधियां भी पूरे तरह से चालू रहेंगी। कई सेवाएं जो होम डिलीवरी के नाते से दी जाती हैं उसको भी चालू रखा जाएगा। हॉस्पिटल्स, केमिस्ट शॉप्स और ऑप्टिकल स्टोर्स, फार्मास्यूटिकल्स, इसी प्रकार से मास्क और सैनिटाइजेशन मटेरियल को जो बनाने वाले और उनको सप्लाई करने वाले लोग, इनकी ट्रांसपोर्टेशन आदि जो गतिविधियां हैं वो भी चालू रहेंगी। Petrol pumps, LPG gas, oil agencies और जो गोडाउन हैं इनके, उनके वेंडर्स और उनके ट्रांसपोर्टेशन, ये गतिविधियाँ भी चालू रहेंगी। इसी प्रकार जो इन चीज़ों को बनाने वाले लोग हैं, जो लगातार प्रोसेस जिसमें आवश्यक दवाइयाँ हैं अथवा आवश्यक खाद्य सामग्री है, इनके जो प्रोडक्शन के और मैन्युफैक्चरिंग के जो इकाई इकाइयाँ जो उद्योग है, वो लगातार ये चालू रहेंगे। प्राइवेट एस्टेब्लिशमेंट जो कोरोना की इस लड़ाई के अंदर जिनकी आवश्यकता है, ऐसे जो प्राइवेट एस्टेब्लिशमेंट हैं उनको भी लगातार चालू रखा जाएगा। अपने को पता है कि पूरे हरियाणा में 144 धारा के अंतर्गत पाँच या इससे अधिक व्यक्तियों का एक साथ इकट्ठे होना ये वर्जित है, इसलिए पाँच से अधिक आदमी इकट्ठे भी नहीं होंगे। जो भी उस ज़िले में आवश्यक सेवाओं के संबंधित जितनी ट्रांसपोर्ट सेवा है, इसकी योजना ये डिप्टी कमिश्नर वही बनाएंगे कि कहाँ कहाँ किस क्षेत्र के अंदर किस ट्रांसपोर्ट सेवा को और उपलब्ध करवाना है। ऐसे ही मेरा निवेदन जो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशंस हैं उनसे भी है कि अपने क्षेत्र के अंदर सोशल डिस्टेंसिंग ये बना करके रखें और इसमें यदि उनको किसी प्रकार की कोई अड़चन आती है तो एडमिनिस्ट्रेशन को वो सूचित करें। अगर सूचित नहीं करेंगे, इस लापरवाही को अगर करेंगे तो जो आर डब्ल्यू ए के प्रेसिडेंट्स अथवा सेक्रेटरीज़ हैं वो इसके जिम्मेवार होंगे, उनको भी इसकी जवाब तलबी ये की जा सकती है। तो इसी प्रकार पूरे प्रदेश से जो हमारे इंटरस्टेट बॉर्डर्स हैं उनको भी बंद रखा जाएगा, सील किया जाएगा। इंटरस्टेट बस सर्विस इसको कम्प्लीटली इसको बंद कर दिया गया है, इसका भी कोई उपयोग करने की आवश्यकता नहीं है। किसी प्रकार की कोई क्लैरिफिकेशन की यदि आवश्यकता होगी तो वहाँ जो डिप्टी कलेक्टर हैं, डिप्टी कमिश्नर हैं और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, वो सब किसी भी प्रकार की शंका अगर आती है तो इस बात के वो सक्षम अधिकारी हैं जो कोई भी आदेश अथवा निर्णय ये कर सकेंगे। इन सब बातों को लागू करने के लिए हमारी पुलिस है, कलेक्टर है, एसडीएम है, फिर डीएम हैं, तहसीलदार हैं, नायब तहसीलदार हैं, बीडीपीओ हैं, म्यूनसिपल कमिश्नर हैं, जो सरकारी अधिकारी हैं, ये सब और इन चीज़ों को लागू कराने की इनकी सबकी जिम्मेवारी रहेगी। विशेष तौर पर पुलिस के लोग इस सारे के काम में बहुत जागरूकता से और वो सब काम करेंगे। कोई भी व्यक्ति इन सूचनाओं का यदि पालन नहीं करेगा और दोषी पाया जाएगा तो उसको आईपीसी की धारा 188 के अंतर्गत उनको दंड भी दिया जा सकता है। इसलिए गवर्नमेंट द्वारा जितनी भी सूचनाएं दी गई हैं, इनका जो आवश्यक पालन करना ये हमारा सबका दायित्व है, इसको हम ध्यान रखेंगे। और जब तक ये आवश्यकता रहेगी तब तक ये तब तक ये जो हमारा लॉकडाउन है ये बना रहेगा। आ, मैं आशा करता हूँ कि बहुत जल्दी हम जो इस कोरोना के साथ जो संघर्ष कर रहे हैं एक यू टर्न होगा और हम निश्चित रूप से बहुत जल्दी इसमें से बाहर निकलेंगे ताकि लोगों की जो मूवमेंट है उसको फ्रीली ये सब किया जा सके। अब इसके साथ ही कुछ और जो घोषणाएँ मैंने मैंने करनी हैं उसके अंदर सबसे पहला तो ये कि आर्थिक दृष्टि से भी पूरा जब समाज ठहर जाता है और गतिविधियाँ रुक जाती हैं तो हमें उसके लिए कुछ ना कुछ विचार ज़रूर चिंता करनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि सरकार ने कुछ इनिशिएटिव लिए हैं। उसमें सबसे पहला एक सूचना तो मैं देने जा रहा हूँ कि हमने हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड ये बनाया है और ये हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड जो है इसमें योगदान सब समाज करे, हरियाणा के सब लोग रहने वाले वो करें, इस ये अपेक्षा की गई है। और सबसे आ, मेरा अपना दायित्व तो बनता है कि इसमें मैं सबसे पहले अपना कंट्रीब्यूशन अपने पर्सनल अकाउंट से पाँच लाख रुपए का कंट्रीब्यूशन करता हूँ। मेरे साथी विधायकों ने भी जब इस बात को पता लगा सुना तो उन्होंने भी तुरंत अपनी ओर से ये ऑफ़र दी है कि एक महीने की जो तनख्वाह सैलरी है ये सभी विधायकों की उसमें दी जाएगी। न केवल विधायक बल्कि हमारे जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, जो अखिल भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के जो हमारे जितने भी लोग हैं, उन्होंने भी अपनी एक महीने की 20 परसेंट की जो सैलरी है उसको कंट्रीब्यूट किया है। ग्रुप डी को छोड़ करके बाकी सभी कर्मचारी हरियाणा प्रदेश के वो सब उसमें 10 परसेंट का कंट्रीब्यूशन करें, ऐसा उनसे अपेक्षा की गई है। इसी प्रकार हरियाणा के अन्य लोग चाहे उद्योगपति हैं, व्यवसाय करते हैं अथवा किसी भी प्रकार के इनकम वाले जो लोग हैं वो अपनी ओर से वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन ये इस अकाउंट में करें। इस अकाउंट की जानकारी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में हमारा ये अकाउंट है पंचकुला के अंदर, जिसका जो आईएफएससी कोड है S B I N zero zero one three one eight zero. फिर से I F C code S B I N zero zero one three one eight zero. इसका एड्रेस एस सी ओ चौदह सेक्टर दस पंचकुला और अकाउंट नंबर विशेष तौर पर लिखना है three nine two three four seven double five nine zero two. एक बार फिर बोलता हूँ, तीन नौ दो तीन चार सात पाँच पाँच नौ शून्य दो। ये सब जानकारियाँ अपने को मीडिया के माध्यम से सबको जानकारी ये मिलेगी। और ये जो कंट्रीब्यूशन है, ये कंट्रीब्यूशन इनकम टैक्स से भी इसका रिलीफ रिलीफ वो भी मान्य है। ये जो हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड है, इसका जो उपयोग है, ये जो भी लोग कोरोना के इस वायरस से पीड़ित लोग हैं, किसी प्रकार की जो उनको हानि हो रही है, उन सब की सहायता के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। समाज में बहुत से ऐसे लोग हैं जो इसके कारण से जिनकी रोजी रोटी भी जिनको लगता है कठिनाई आन खड़ी हुई है, दिहाड़ीदार मजदूर भी हैं और सामान्य मजदूर जिनको काम नहीं मिल रहा है, काम के रुकने के कारण से सामान्य सेवाएं, रिक्शा वाले हैं, रेहड़ी वाले हैं, ऐसे सब लोग, इनकी आवश्यकताएं इस समय पूरी नहीं होंगी, इसलिए इसको सपोर्ट करने के लिए कुछ प्रावधान किए गए हैं। उसमें सबसे पहले जो बीपीएल परिवार हैं, ऐसे बीपीएल परिवारों को अगले महीने का जो राशन है, वो राशन बिना कीमत के फ्री में जितना उनको मिलता है, जो उसकी एंटाइटलमेंट है, वो सब उनको कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। अप्रैल का पूरे महीने का राशन ये उनको फ्री मिलेगा। इसी प्रकार जो स्कूल के बच्चे हैं, आंगनवाड़ी अथवा मिड डे मील जिनको स्कूलों में जाता है, जब तक स्कूल बंद रहेंगे तब तक इन आंगनवाड़ी को और मिड डे मील का जो राशन है ये इन लोगों के घरों में पहुंचाया जाएगा। जो छोटे बच्चे हैं, प्राइमरी स्कूल तक के विद्यार्थी, इनको तीन किलो गेहूं अथवा चावल, और जो बड़े विद्यार्थी हैं, उच्चतर प्राइमरी शिक्षा स्कूल विद्यार्थी, उनको चार रुपये, साढ़े चार किलो गेहूं और चावल, और साथ में दाल अथवा उनके बनाने का जो खर्च है, मसाले दाल बनाने का खर्च, ये सब मिलाकर जो प्राइमरी स्कूल के विद्यार्थी हैं उनको एक सौ चौंतीस रुपया चालीस पैसे प्रति महीना, और जो उच्चतर प्राइमरी स्कूल के विद्यार्थी हैं उनको दो सौ रुपये तीस पैसे प्रति माह की दर से ये कॉस्ट भी हर विद्यार्थी के खाते में ये जोड़ दी जाएगी। जो परिवार इस समय तक मुख्यमंत्री परिवार सहायता योजना इसमें रजिस्टर हो चुके हैं, ऐसे परिवारों की संख्या है बारह लाख अड़तीस हज़ार। इनको चार हज़ार रुपया ये तो पहले से अकाउंट में ट्रांसफ़र हो रहा है, दो हज़ार रुपया इनका इकतीस मार्च तक ये भी जमा हो जाएगा सीधा सीधा, ताकि इनके इस संकट की घड़ी में इनको ये पैसा काम में आ सकता है। जो लोग मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना में नहीं हैं और ऐसे Haryana board of construction workers, ये भी एक बड़ी सूची है, इन लोगों को हर सप्ताह एक हज़ार रुपया अर्थात महीने का साढ़े चार हज़ार रुपया ये दिया जाएगा। जब तक कि आवश्यकता ये पूर्ति होती नहीं है तब तक ये लगातार चलेगा। पहला सप्ताह तीस मार्च से जो शुरू होने वाला है उसमें हज़ार रुपया पर वीक के हिसाब से इनको मिलेगा।
इनके साथ ही जो बीपीएल की परिवार हैं और वो एमएम यानी मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना और Haryana board of construction worker उनमें नहीं आते हैं, इन सब परिवारों को भी इसी प्रकार से साढ़े चार हज़ार रुपया मासिक अर्थात एक हज़ार रुपया प्रति सप्ताह ये इनके खाते में दिया जाएगा। कुछ लोग इस प्रकार के हैं, मजदूर हैं, स्ट्रीट वेंडर्स हैं, रिक्शा वाले हैं, जो ऊपर की श्रेणी में भी कहीं भी रजिस्टर्ड नहीं हैं। ऐसे लोगों के लिए एक सुविधा दी गई है कि वो डिप्टी कमिश्नर की सूचना के अनुसार ज़िले में कुछ स्थानों के ऊपर पोर्टल बताए जाएंगे, वहाँ जाकर एक छोटा फार्म भर के अपना नाम दर्ज कराएं ताकि आने वाले सप्ताह 30 मार्च से उनको ये हज़ार रुपया सप्ताह ये भी दिया जा सके ताकि उनके परिवार में भी किसी प्रकार की कठिनाई न आए। जो लोग इस बीमारी के कारण से पॉजिटिव टेस्ट में आए हैं, ऐसे लोगों का जो इलाज का खर्च है वो भी पूरा सरकार वहन करेगी, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में है अथवा गवर्नमेंट हॉस्पिटल में है, उनका जो खर्च है वो सरकार वहन करेगी। इसी प्रकार इस सेवा में लगे हुए हेल्थ वर्कर्स हैं या भी कोई भी सेवा में front right front line workers हैं, यदि किसी इस बीमारी के कारण से किसी दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है तो ऐसे लोगों को एक्स ग्रेशिया के रूप में 10 लाख रुपया ये दिया जाएगा। कंट्रैक्चुअल वर्कर्स जो गवर्नमेंट के विभागों में लगे हुए हैं और भले ही वहाँ काम न भी हो, क्योंकि काम नहीं होगा तो ऐसे लोगों को घर पर रहने के लिए कहा जा सकता है, तो भी इनका जो वर्तमान वेजेस का जो पैटर्न है उसको बनाकर रखा जाएगा, उनको नौकरी से अभी किसी प्रकार से मुक्त नहीं किया जाएगा, बल्कि ऐसे कंट्रैक्चुअल वर्कर्स की जो सैलरी है वो लगातार मिलती रहेगी। मेरा सभी औद्योगिक घरानों से, व्यावसायिक संस्थानों से ये निवेदन है कि वो भी अपने यहाँ काम की किसी कमी के कारण से किसी वर्कर को, किसी एम्प्लॉई को काम से हटाएंगे नहीं, न ही उनको रिट्रेंच करेंगे और उनकी जितनी भी आवश्यकताएं हैं, उनका जो आय उनकी बनी रहे, इसका निश्चित रूप से वो ध्यान रखेंगे। जो लोग ई पेमेंट्स के माध्यम से अपने भुगतान करेंगे उनको भी असिस्टेंस दी जाएगी, इसकी भी अलग से योजना बनाई जाएगी। पैसे की कमी के कारण से कुछ लोगों को यदि बिजली समय पर बिजली के बिल अथवा सीवरेज पानी के बिल भरने के लिए अंतिम तिथि अगर निकल रही है तो उनकी अंतिम तिथि 15 अप्रैल तक बढ़ा दी जाएगी और 15 अप्रैल तक इस प्रकार के भुगतान के लिए कोई सरचार्ज अथवा इंटरेस्ट ये नहीं लिया जाएगा। हरियाणा मोटर व्हीकल एक्ट, इसमें जितने भी टैक्स हैं उन टैक्स की अंतिम तिथि भरने की वो भी एक्सटेंड करके 30 अप्रैल 2020 ये की जाती है। स्टेज और कंट्रैक्ट कैरेज अर्थात बसें, स्कूल बसें खास करके, टैक्सी, वैन, ऐसे जितने कंट्रैक्ट कैरेज हैं इनका इतने पीरियड के लिए जब तक ये आ, ब्रेक जब तक लॉकडाउन रहता है तब तक के पीरियड के लिए शत प्रतिशत एग्जम्पशन ये इनको इस टैक्स का ये मिलेगा। ऐसे जो व्हीकल हैं उनकी जो पिछली पेमेंट है जो उनको 15 मार्च तक भरनी थी उसका भी तिथि बढ़ा करके 30 अप्रैल की जाती है और इस समय के लिए भी उनको किसी प्रकार का पेनल्टी अथवा ब्याज ये नहीं लिया जाएगा। इसी प्रकार कृषि और किसानों के लिए एक अलग से पैकेज ये हम 28 मार्च से पहले पहले, क्योंकि अभी सीज़न उनका आया है प्रोक्योरमेंट का, और प्रोक्योरमेंट के साथ साथ उनकी जितने भी बैंक की ट्रांजैक्शन हैं जिनको पेमेंट्स करनी हैं उसके लिए भी एक राहत ये जो 28 मार्च से पहले ये घोषित की जाएगी, इसका भी हम लोग ध्यान रखेंगे। स्कूल और कॉलेज ये अभी बंद किए गए हैं, इसमें भी आखिर बच्चों की पढ़ाई ये निरंतर बनी रहे, इसमें किसी प्रकार की हानि न हो, तो हमारे अभी एक लाख सतासी हज़ार तीन सौ चौरासी ऐसे राजकीय विद्यालयों में पढ़ने वाले सब विद्यार्थी हैं। इन सबको एसएमएस अथवा ईमेल द्वारा उच्चतर विभाग की एक साइट ये बनाई गई है, एक पासवर्ड उनको वो भेज दिया गया है, उनको भी कल 24 मार्च से लेक्चर्स रिकॉर्ड करके एलएमएस सॉफ्टवेयर द्वारा ये भेजे जाएंगे, उनको अपलोड कर दिया जाएगा ताकि वो शिक्षा के नाते से शिक्षा सेतु ऐप के माध्यम से हर विद्यार्थी घर बैठे अपनी पढ़ाई को ये पूरी कर सके। इस प्रकार का भी एक कार्यक्रम हमने बनाया है। चूँकि ये सब काम लगातार चलने वाले हैं और इसमें सरकार अपने माध्यम से, अपने कर्मचारियों के माध्यम से जो आवश्यक पड़ रहा है वो तो सब कर ही रहे हैं और मैं विश्वास दिलाता हूं कि किसी प्रकार की कोई कहीं कठिनाई, खास करके आवश्यक सेवाएं और आवश्यक वस्तुएं, इनके बारे में कोई भी कठिनाई सरकार नहीं आने देगी, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। फिर भी समाज में सब लोगों की इच्छा है कि हम भी कुछ ना कुछ समाज के सेवा के काम में लगें और ये एक ऐसा अवसर है जब हर किसी को अपने दायित्व की याद आती है तो स्वयंसेवी संस्थाएं हों अथवा स्वयं प्रेरणा से काम करने वाले सब लोग हों, उनको आगे आने की भी आवश्यकता है। इसके लिए हमने एक संघर्ष सेनानी, कोविड संघर्ष सेनानी, इसका हमने गठन किया, एक लॉन्च किया है एक कार्यक्रम और एक वेबसाइट ये तैयार की गई है और इस वेबसाइट में 24 मार्च कल से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। हम लोग जो कोरोना के इस अवसर पर किसी भी प्रकार के काम में सहयोग कर सकते हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिकल्स हैं, होम डिलीवरी नाते से अपने वाहन के साथ होम डिलीवरी करने के लिए आगे आ सकते हैं, पब्लिक कम्युनिकेशन है, सोशल डिस्टेंसिंग कम्युनिकेशन है और जिला के प्रशासन उसको सपोर्ट कर सकते हैं अथवा कई प्रकार के काम जो हमारे अपने ध्यान में हैं, ऐसे किसी भी काम में हम सहयोगी हो सकते हैं। ऐसे कामों के लिए हम अपने आप को Haryana dot my my go M Y G O Y dot in, Haryana dot M Y G O V dot in portal पर जा कर के और अपना रजिस्ट्रेशन इसमें करा सकते हैं। Covid Haryana dot I N इसको हम खोल करके और हम अपना रजिस्ट्रेशन इसमें करवा सकते हैं। मेरी अपेक्षा रहेगी कि हर वो व्यक्ति जो समाज की सेवा के नाते से आगे आना चाहता है, अपनी कुछ योग्यता इस नाते से उसको सिद्ध करना चाहता है, तो निश्चित रूप से हम अपना नाम इसमें दर्ज करें। आपको अपने स्थान पर अथवा अपने ज़िले में कहीं भी काम करने के लिए जो भी काम की आप ऑफ़र करेंगे, उसके लिए वहाँ हमारे डिप्टी कमिश्नर के माध्यम से एक टीम ये बनेगी, आपसे संपर्क करेंगे और उस काम में हम लग करके और लगातार इस विषय को आगे बढ़ा सकते हैं। हरियाणा के अंदर अभी तक जो पॉजिटिव वायरस की जितने भी अभी तक जो सैंपल लिए गए थे, उसमें से चौदह लोगों का पॉजिटिव वायरस आया है और नेगेटिव वायरस जो जिनका टेस्ट हुआ है 132 लोग हैं। तो ऐसे कुल मिला कुछ लोगों का भी रिजल्ट अवेटेड है। हम अपेक्षा तो यही करते हैं कि आगे सभी नेगेटिव ही टेस्ट होने चाहिए, पॉजिटिव ना आए। फिर भी यदि ये संख्या बढ़ती है तो इनके लिए हमने पर्याप्त व्यवस्थाएं भी अपनी कर रखी हैं। हॉस्पिटल्स में 327 वार्ड्स में आइसोलेशन जो वार्ड्स हैं उनके अंदर जो व्यवस्था की गई है, दो हज़ार चार सौ बहत्तर रोगियों के लिए ये संपूर्ण व्यवस्था बनाकर रखी हुई है। इसी प्रकार जो क्वारंटाइन फैसिलिटी है, अपने घरों में जो लोग क्वारंटाइन इस नाते से रहते हैं, उसके अतिरिक्त जो सामूहिक रूप से भी क्वारंटाइन की जो फैसिलिटी हमने बनाई है, चौदह सौ चौरानवे कमरे अथवा डोरमेट्रीज हैं, जिसमें छः हज़ार तेरह लोगों की अकोमोडेशन ये की गई है। कल ही का उदाहरण है कि 260 के लगभग ऐसे लोग जो बाहर विदेशों से आए थे, उनको जैसे ही हमको जानकारी मिली और हमें कहा गया तो हमने उनकी गुरुग्राम में तुरंत व्यवस्था की है और वो इस समय गुरुग्राम में रह रहे हैं। इसलिए सैकड़ों लोग पहले से रह रहे हैं, तो भी इस काम में हम कहीं पीछे हटने वाले नहीं। जितने भी लोगों के बारे में हमको जानकारी मिलेगी कि उनको विदेश यात्रा के कारण से अथवा ये विदेश यात्रा करके आने वाले व्यक्ति के साथ आए संपर्क के कारण से क्वारंटाइन में रखने की आवश्यकता होगी, तो हम उनको क्वारंटाइन में रखेंगे और उनकी पूरी सेवा जितनी करनी है वो सब करेंगे।
Person you are speaking with.